हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अच्छे हैं। आज हम आपके लिए ठेकुआ बनाने की स्पेशल रेसिपी शेयर करेंगे दोस्तों। ये बिहारी स्टाइल ठेकुआ है। आप सभी लोग हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा। ये छठ पूजा स्पेशल रेसिपी है दोस्तों। इसको बनाना बहुत ही आसान है। इसको बनाने के लिए हमने लिया है आटा। हम ये ठेकुआ आटे के बना रहे हैं। तो यहाँ पर एक कटोरी हमने गेहूं का आटा लिया है और आधी कटोरी हमने यहाँ पर सूजी ले ली है। तो जितनी बड़ी कटोरी से हमने आटा नापा था उतनी बड़ी कटोरी से हमने सूजी भी नाप ली है। आधी कटोरी सूजी और आधी कटोरी हमने यहाँ पर चीनी ले ली है और चीनी को हमने खड़ा खड़ा ही इस्तेमाल किया है, हमने इसको पीसा नहीं है। तो खड़ा खड़ा हम चीनी ले लेंगे और यहाँ पर हम मोवन लगाएंगे। तो मोवन के लिए आप देसी घी, डालडा या रिफाइंड ऑयल से भी इस मोवन को लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। हम रिफाइंड ऑयल से मोवन लगाएंगे तो दो बड़े चम्मच के करीब हमने रिफाइंड ऑयल ले लिया है और अब हम इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। एक में हमको मिक्स करना है, बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हमारा जो रिफाइंड ऑयल है पूरे आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी सभी वीडियो आप देख सकें। और यहाँ पर हम इस आटे को गूँथ लेंगे। ये हमारा पानी है, सादा पानी हमने लिया है, हमने इसमें कुछ नहीं मिलाया है। तो सादा पानी से ही हम आटे को गूँथ लेंगे। आटा हमारा जो बनकर रेडी होगा तो ये आटा हमारा टाइट टाइट हमको बनाना है, तो इसलिए हम पानी थोड़ा थोड़ा इस्तेमाल करेंगे, इकट्ठे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और आटे को गूँथते जाएंगे। तो ये कुछ इस तरह से हमारा टाइट टाइट आटा बनकर रेडी हुआ है। और पाँच मिनट के लिए आटे को हम रख देंगे। उसके बाद थोड़ा सा आटा उठाएंगे और उसको मुलायम करेंगे। आप अपने चकले पर इस आटे को थोड़ा सा रगड़ लीजिए और इसकी छोटी-छोटी लोइयां बनाकर तैयार कर लीजिए। हम यहाँ पर आज आपको बिना सांचे के ठेकुआ बनाकर बताएंगे दोस्तों। हमने यहाँ पर किसी सांचे का इस्तेमाल नहीं किया है। तो यहाँ पर हम छोटी-छोटी लोइयां बना लेंगे और लोइयों को हम रगड़ेंगे, जैसे हम रोटियां बनाते हैं उसी तरह से गोल गोल आकार देंगे। तो ये हमारी छोटी सी लोई है और इसी को हम हथेली की मदद से थोड़ा सा बड़ा करेंगे और ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे, ना तो हमको इसको बहुत ज़्यादा पतला करना है, क्योंकि ये हमारे जो ठेकुए होते हैं ये छोटे-छोटे मोटे-मोटे बनाए जाते हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पर हमने चम्मच ले लिया है, कांटे वाला चम्मच है और इसी से आपको इसमें छेद बना लेना है। ये बहुत बढ़िया सी सुपर से डिज़ाइन बनकर रेडी हो जाएगी और ये किसी भी तरह की आपको झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप इस तरह चम्मच की मदद से भी बना सकते हैं। हम इसी तरह से आपको दो डिज़ाइन बताएंगे। तो ये हमारी कांटे वाली डिज़ाइन है जो हम सीधे साइड से बना रहे हैं और इसी तरह हमको उल्टे साइड से भी डिज़ाइन बनानी है, हम आपको बिल्कुल दिखाएंगे। तो ये आपको सिर्फ एक चम्मच ही लेनी है और चम्मच आप लेकर के इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। ये बहुत अच्छे लगते हैं, खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और ये देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। आप चाहें तो आटे में अपने मनपसंद मेवे भी डाल सकते हैं। तो ये हम चम्मच के पीछे साइड से डिज़ाइन बना रहे हैं और इसी तरह से आप डिज़ाइन बना सकते हैं। अगर आपके पास सांचे नहीं हैं और आप डिज़ाइन वाले ठेकुए बनाना चाहते हैं तो इसी तरह आप चम्मच की मदद से बना सकते हैं। देख सकते हैं कितनी बढ़िया डिज़ाइन हमारी बनकर तैयार हुई है और इसी तरह से हम अपने सारे ठेकुए बना लेंगे। जितने जितना आटा हमने तैयार किया था वो पूरा हम इसी तरह से बनाकर रख लेंगे और सारे हम हमारे जब ठेकुए बनकर तैयार हो जाएंगे तब हम इसको रिफाइंड में फ्राई करेंगे। आप चाहें तो फ्राई करने के लिए देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे लोग इसमें गर्री, मुनक्का, छुआरा, हर हर मेवा डालते हैं। जो जिसको पसंद होता है वो सारे मेवे इसमें डालकर ठेकुआ बनाते हैं। तो यहाँ पर हमने किसी मेवे का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आप चाहें तो इसमें मेवे भी डाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये सारे ठेकुए हमारे बनकर रेडी हो गए हैं और अब हम किचन में चलते हैं। हम गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। रिफाइंड ऑयल हम यूज़ कर रहे हैं तो रिफाइंड ऑयल ही हम डालेंगे। आप चाहें तो देसी घी भी डाल सकते हैं। और जब ये तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो हम गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और एक एक करके सारे ठेकुए हम इसी में डाल देंगे। और अभी हम इसको बिल्कुल टच नहीं करेंगे। डालने के बाद हमें थोड़ी देर इसको टच नहीं करना है क्योंकि ये जो हमारे ठेकुए होते हैं ये बर्तन की तली में चिपक जाते हैं, इसलिए थोड़ा सा जब ये पक जाएं तभी हम इसको पलटेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा सा नीचे से पक चुके हैं और अब हम इसको आराम आराम से पलट पलट देंगे और पलटने के बाद हम दोबारा भी इसको पलट देंगे। इसी तरह से लगातार हम उलट पलट करके इन ठेकुओं को पकाएंगे, तभी ये हमारे ठेकुए बहुत ही बढ़िया खस्ता वाले ठेकुए बनकर तैयार होंगे। कुरकुरे कुरकुरे से ठेकुए जब बनते हैं तो ये बहुत अच्छे लगते हैं। सॉफ्ट ठेकुए बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। और इस तरह से जब हम उलट पलट करके दोनों साइड से इसको पकाते हैं तो ये खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। अभी ये गर्म है तो इसलिए ये बहुत ही सॉफ्ट हैं और जब ये ठंडे हो जाएंगे तो ये बहुत कुरकुरे कुरकुरे से हो जाएंगे। इसी क्रम से आप जितने भी ठेकुए बनाए हैं, बनाकर रखे हैं, वो सारे आपको फ्राई कर लेने हैं। तो आगे के जो हमारे ठेकुए थे वो भी हम इसी तेल में फ्राई कर लेंगे और फ्राई करने के बाद हम इनको निकाल लेंगे और निकालने के बाद हम ठंडे होने के बाद किसी प्लेट में रख लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से हमारे ठेकुए बनकर रेडी हुए हैं और ये अंदर से क्रिस्पी क्रिस्पी भी हैं और बहुत ही खस्ते टाइप के बने हुए हैं, एकदम आसानी से टूटने वाले। इसमें बहुत ताकत भी नहीं लगेगी और बहुत ये मुलायम भी नहीं है। तो ठेकुए इसी तरह से बनते हैं और ये खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। छठ पूजा पे ये ज़रूर बनाए जाते हैं। छठ पूजा की ये स्पेशल रेसिपी है दोस्तों, और बिहार में तो इसको बनाया ही जाता है, हर घर में लोग बनाते हैं। वीडियो कैसी लगी, रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताना। Thank you.